तो मैं यहाँ पर आप लोग को इस कोड का मतलब इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। जो मैंने पिछले वीडियो में पूरा मतलब किस तरह से प्रोग्राम तो बनाते हैं chat bot, ठीक है, chat gpt की तरह बताया था, तो आप लोग जाके वीडियो तो वहाँ पर देख ले, ठीक है। यहाँ पर मैं सिर्फ आप लोग को कोड का मतलब Explanation दूंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए इंपोर्ट एन एल टी के है। एन एल टी के जो हम बोले थे लाइब्रेरी रहता है, ठीक है। तो उसके मदद से हम लोग क्या करेंगे, ब्राउन को इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो इस सबसे पहले हम लोग इंपोर्ट एन एल टी के कर दिए, उसके बाद N L T K dot download brown कर दिए, तो हमारा जो ब्राउन जो डाटा सेट था उसको क्या हो गया, हम लोग यहाँ पर डाउनलोड कर लिए, ठीक है। यहाँ पर डाउनलोड कर लिए। अब डाउनलोड हो जाने के बाद यहाँ पर देखिए एन एल टी के डॉट कॉर्पस से हम लोग क्या करेंगे, ब्राउन को यहाँ पर इंपोर्ट कर लेंगे, ठीक है। वहाँ डाउनलोड कर लिए, उसके बाद यहाँ पर हम लोग इंपोर्ट कर लिए इस कोड की मदद से, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा देखिए brown corpus equal to brown dot sents. इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर एक वेरिएबल बना लिया, ठीक है। और यहाँ पर जो भी सेंटेंस रहेगा ब्राउन का, ठीक है, वो यहाँ पर स्टोर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर इंपोर्ट रैंडम, रैंडम को हम लोग इंपोर्ट यहाँ पर कर दिया, ठीक है। इसके बारे में मैं आप लोग को आगे बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये तो एक हम लोग जनरेट रिस्पॉन्स नाम का एक फंक्शन बनाए हैं जो क्या करेगा, इनपुट को स्टोर करेगा। जो भी आप लोग यहाँ पर इनपुट देंगे, ठीक है, वो यहाँ पर स्टोर रहेगा, ठीक है। उसके बाद एक input text equal to input text dot lower, मतलब इस कोड से क्या होगा, जो भी आप लोग इनपुट देंगे वो सबसे पहले लोअर केस में हो जाएगा, जिससे प्रोसेसिंग होने में आसानी होता है, ठीक है। उसके बाद इस कोड से क्या होता है, sent for sent in brown corpus if text input text in, यहाँ पर डॉट स्पेस देके dot join sent dot lower, मतलब इससे होगा क्या, जो भी वहाँ से मतलब सेंटेंस रहेगा, ठीक है, उसमें से सेंटेंस फिल्टर होके एक नया सेंटेंस का लिस्ट बन जाएगा, ठीक है, जो वहाँ पर पहले डाटा सेट्स में रहेगा, ठीक है। आप जो भी इनपुट देंगे, ठीक है, वो इनपुट के हिसाब से वहाँ से सेंटेंस फिल्टर होगा और यहाँ पर अलग नया लिस्ट बन जाएगा, ठीक है, आपके इनपुट के अकॉर्डिंग, ठीक है, जो इनपुट आप लोग देंगे। उसका बाद क्या होगा, डॉट ज्वाइन के फंक्शन से वो सब उसका जो वर्ड रहेगा, एक एक वर्ड वो थोड़े स्पेस, देखिए यहाँ पर डॉट ज्वाइन का पहले एक स्पेस है, ठीक है, तो वो स्पेस के बीच बीच में स्पेस आ जाएगा, उसके बाद सब वर्ड एक साथ जुड़ जाएगा लोअर केस में, ठीक है।
उसके बाद अगर फ़िल्टर नहीं हुआ तो यहाँ पर I am sorry इस तरह करके लिखा आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, देखिए यहाँ पर इस response is equal to dot join random dot choice filtered sends, इसका मतलब क्या हुआ कि वह एक रैंडमली कहाँ से मतलब सेंटेंस को फिल्टर करेगा, ठीक है, मतलब आपके इनपुट के अकॉर्डिंग, और उसको वर्ड सबको ज्वाइन एक साथ ज्वाइन कर देगा, ठीक है, स्पेस दे देकर जो आप लोग इनपुट दिए है उसके अकॉर्डिंग। आप लोग सिर्फ इतने यहाँ पर इसको समझ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ब्रैकेट में फिल्टर्ड सेंट्स जो लिखे है वो फिल्टर किया हुआ, मतलब आपके इनपुट के अकॉर्डिंग फिल्टर किया हुआ सेंटेंसेस रहेगा, ठीक है, जो रैंडमली चॉइस करेगा। जैसे आप लोग को हम बताए थे कि बार बार इनपुट दे रहे थे तो बार बार अलग अलग आउटपुट आ रहा था, वो इसी की मदद से बार बार अलग अलग आउटपुट आता है। आई होप अब आप लोग को समझ में आ गया होगा, ठीक है। उसके बाद रिटर्न क्या करेगा, ये जो रिस्पॉन्स है इसको रिटर्न कर देगा, ठीक है। उसके बाद एक्सेप्शनल पेयर्स, ये जो हम अपने से आप लोग यहाँ खुद से ये सब अपने से लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे डबल इन्वर्टेड कॉमा में दे दिए हेलो, उसके बाद यहाँ पर हाई देयर, इस तरह करके आप लोग दे सकते हैं, ठीक है। एक तो ख़त्म होगा, उसके बाद कॉमा कॉमा दे जाना है, एंड में आप लोग को कॉमा तो नहीं देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक लूप चलेगा, ठीक है। जैसे आप लोग यहाँ पर एक तो इनपुट देते थे, देखिए यहाँ पर इनपुट आप लोग देते थे तो यहाँ पर वाई यू लिखता था, वहाँ पर आप लोग टाइप करते थे यू में, ठीक है। तो वो चलते रहता था, आंसर आ जाने के बाद फिर से आप लोग को टाइप करने के लिए कुछ बोलता था, ठीक है। अगर यहाँ पर देखिए लूप तो कैसे चलेगा, यहाँ पर पहले आपसे पूछेगा, ठीक है, कुछ भी कि टाइप कीजिए। उसके बाद इस कोड्स की मदद से क्या होगा, अगर आप लोग क्विट करेंगे तो प्रोग्राम क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा, ठीक है, और आप बाहर आ जाएंगे। नहीं तो अगर क्विट नहीं करते हैं तो अगर सबसे पहले अगर कुछ भी लिखते हैं तो वो देखेगा कि आप लोग एक्सेप्शनल पेयर्स में है कि नहीं, ठीक है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो वो इनपुट डॉट लोअर में हो जाएगा केस में, उसके बाद एक्सेप्शनल पेयर्स में चेक करेगा। अगर एक्सेप्शनल पेयर्स में चेक है तो वो क्या करेगा, एक्सेप्शनल पेयर्स के अकॉर्डिंग आप लोग को रिप्लाई दे देगा, ठीक है। नहीं तो क्या करेगा, बॉट रिस्पॉन्स के हिसाब से, मतलब जो भी आपका डाटा सेट में मौजूद है इनपुट के हिसाब से वो डाटा सेट से कलेक्ट कर देगा, ठीक है। उसके बाद अगर इसमें क्या है, अगर आप लोग कुछ दूसरा कुछ अगर आप लोग वहाँ पर मतलब जैसे जैसे ए बी सी डी करके बार बार दे दिए, ठीक है, जो मौजूद नहीं है तो यहाँ पर ये वाला रिप्लाई दे देगा, ठीक है। I am sorry में जाएगा, देन यहाँ पर please upgrade me to get better result by giving more data and logic, इस तरह करके आ जाएगा। उसके बाद बोट बोट का जगह बोट का बाद यहाँ पर वो रिस्पॉन्स तो आ जाएगा, ठीक है। बोट जो रिस्पॉन्स करेगा इसमें से, बस सिंपल से ही इतने ही था, मैंने आप लोग को ऊपर ऊपर इसको समझा दिया, ठीक है।
अगर आप लोग डीपली में देखना चाहते हैं तो मैं डीपली में भी वीडियो बना दूंगा, लेकिन आप लोग को सपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आया है, ठीक है। तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।